खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईए और ABP News को सब्सक्राइब कीज़ें पाराश में सरकार के लिए हर हद को पार करने की कोशश हो रही है मुंबई से दिल्ली तक तूफान मचा है जम कर होटेल बाजी हो रही है पानी की तरह पैसे बहाए जा रहा है लेकिन आपकी हमारी सुद लेने वाला कोई नहीं है पिछले डेड़ महीने से जरता प्यास के आस कुछ नहीं है पियास की महंगाई के लिए प्रकरती को वो दोश दे रहे हैं सवाल यह कि अगर पासवान के हाथ में कुछ नहीं है तो वो मंत्री किस बात के बने हुए है किस बात के यह तस्वीरे देखी आप कई अलाकों में 180 रुपए किलो है कई 100 किलो पार हो गया है नाकपूर, कोलकता, भोपाल, जैपूर, पटना, सूरत आप जहां जिस राज्य का नाम लीजिए वहाँ पर 70 रुपए कम से प्यास इस वक्त नहीं है इससे पहले कि हम आपको प्यास की महंगाई से परेशान, जनता का दर दिखाए, आप खाद और उपभोगता मामलों के मंतरी रामिलास पासवान के इस बयान को बहुत ध्यान से सुन लीजिए, जिन्होंने कुछ दिनों पहले दिल्ली में गंदे पानी पर तो जम कर सियासत की, लेकिन जब सवाल प्यास का आ अब परकिर्ती के सामने में किस क्या चलता है कि हम लोग सुझ रहे थे कि आप पियाद की अगत है कि पियाद वाई में एक महिना लेट हुआ, एक महिना के बाद यागत है कि ठीक हो जाएगा जैर कि जब फसल होने का हुआ तो पानी की अगत है कि पर हो गया तो भाई जो सुननीजीए सरकार की काहिली की कहानी, सरकार ने बुरे वक्त के लिए जो प्याज बफर स्टॉक्ट में बचा रखा था ना, उसमें से भी आदा प्याज सड़ गया, 50%, 100-200 क्विंटल नहीं है, वो 26,000 टन प्याज, कोल्ड स्टोरेज में रखे-रखे, मिटी हो गई, और सर लोगों ने शुरू मेहीं जैसा कि हमने का कि 56,000 टन में टिक टन प्याज को क्यागते हैं, हम लोगों ने बफर स्टॉक बना दिया, तो वो बफर स्टॉक क्यागते हैं, कि अप्रिल मेहीं में बनाया था, अब उसका लाइफ है, चार महिना, तीन महिना, चार महिना, किया मजबूरी दिखा रहे हैं और कौन तकि वो मंतरी जो ये टे इकरें कि किसान मजबूर नहुं। आम जनता मजबूर नहुं और वह अपनी मजबूरी दिखा रहे हैं कोल्कता में प्यास की पीमतों में आग लगे हुई है 120 रुपे किलो बिकरा है प्याज ममता सरकार ने लोगों को राहत देने के लिए सरकारी दुकानों पे प्याज बेशने के इंतिजाम किये है लेकिन यहां भी दाम कोई बहुत कम तो नहीं है आप देखिए इस वक्त हम कोलकाटा के भवानिपूर इलाके में है और मेरे पीछे यह जो कतार आप देख रहे है यह कतार प्याज लेने की कतार है कोलकाटा में सरकार के तरफ से कई जगापे ऐसे ही कैम्प करके प्याज दिया जा रहा है और एकदम एक फिक्स कर दिया गया है जो लोग यह सरकारी जो स्टॉल बना रहा है प्याज देने के लिए वहाँ पे जो लोग आएंगे 50 किलो से ज्यादा प्याज उनको नहीं मिलेगा आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो प्याज है यह प्याज सरकार के तरफ से यह प्याज बेचा जा रहा है जबकि बाजार में 100 रुपए से 120 तक प्याज बिक रही है लेकिन सरकार पश्चिमंगाल सरकार यहाँ पे 69 रुपए में प्याज दे रहे है कल एक बयान आया था राम बिलास पासवान के तरफ से किंद्र सरकार के पास प्याज है लेकिन राज्य सरकार वो प्याज नहीं ले रहा है जिस कारण से लोगों को मुश्किलों का सामना करना पर रहा है लोगों को प्याज नहीं मिल रहा है ऐसी स्थिती में राजे सरकार के तरफ से कहा गया है कि जो केंदर के तरफ से जो आंक्रे आ रहा है सामने जो बता जा रहा है जो दावे किये जा रहा है वो सही नहीं है लोग ऐसे ही सुभा सुभा आ जा रहे हैं बाजार में या फिर जो सरकारी स्टॉल है वहाँ पे लाइनों में लगके लोग प्याज ले रहे हैं इतनी महेंगी हो गई है कॉलकता में 100 से 120 रुपए किलो में बिक रहा है प्याज स्वमित सेंगुपता, ABP News, कॉलकता कॉलकता में 120 रुपए किलो और अगर आप दिल्ली में है तो 80 रुपए किलो में प्याज बिक रहा है अगर आप दूसरे किसी राज्यों में है तो यकीन मानिया 70 रुपए से नीचे आपको प्याज नहीं मिलने वाला है और मंत्री जी कह रहे हैं जो हुआ सो हुआ